यार Smartphone Companies है ना, आज के समय में कस्टमर्स को बहुत ज्यादा मैनिपुलेट करते हैं और मैनिपुलेट करने के एक एक तरीके। सबसे पहला तरीका ईएमआई स्कीम। यार ईएमआई के नाम पे कंपनी अपने महँगे महँगे फोन को बेचती है। चाहे हम आईफोन की बात करें, जिसके अंदर एक बहुत ही ज्यादा महँगा आईफोन लोग ईएमआई के दम पे खरीदते हैं, क्योंकि काफी सारे लोग लिटरली आईफोन को अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन ईएमआई के रूप में से खरीदा जा रहा है। और सिर्फ मैं एप्पल के आईफोन की बात नहीं कर रहा, android में भी ऐसी बहुत सारी कंपनीज है जिन्होंने क्या किया, अपने महँगे फोन को बेचने का रास्ता ढूंढ लिया, वो है नो कॉस्ट ईएमआई का। अब सच बात तो ये कि ईएमआई के रूप में फोन खरीदना काफी अच्छा लगता है क्योंकि आपको ज्यादा पैसे देने नहीं पड़ते, लेकिन एक अंदर की बात यही है कि यहाँ पे आप एक ऐसा प्रोडक्ट ले रहे हो ईएमआई के अंदर जहाँ पे उस प्रोडक्ट को लेते उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। चाहे आप दस हजार का फोन लो चाहे बीस हजार का फोन लो, एक बार आपने खरीदा आप उसे उसी कीमत पे बेच नहीं सकते। और ये one of the worst financial decisions में से एक आता है, क्योंकि अगर आपको एक्सपीरियंस करनी है टेक्नोलॉजी उस समय ठीक है, लेकिन मेरा एक सजेशन रहेगा कि यहाँ पे अगर आपके पास पैसा हो तभी जाके अपनी टेक्नोलॉजी पे इन्वेस्ट कीजिए, एल्स ईएमआई पे मोबाइल फोन लेने का कोई ज्यादा फायदा नहीं बनता। अगली चीज जो मैनिपुलेट करती कंपनीज वो है अपने फोन्स की प्राइसिंग को धीरे धीरे इंक्रीज करना। और आज के समय में जो बात मैं देख रहा हूँ कि यहाँ आज से पांच साल पहले लगभग आपको दस हजार रुपए में सारे फीचर्स देखने को मिल जाते थे, बढ़िया बढ़िया फोन आ जाते थे। पांच साल के अंदर वही चीज बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार तक खिसक गई। और जो एवरेज सेलिंग प्राइस है India में मोबाइल फोन का वो बीस हजार यहाँ पे क्रॉस कर रहा है और पच्चीस से तीस हजार की रेंज के लोग यहाँ पे फोन खरीद रहे हैं। अब पीछे का रीजन है कि कंपनीज ने क्या किया कि जो बजट फोन सस्ते फोन होते हैं वहां से फीचर कम करने लगे, लेकिन जो महँगे प्रीमियमनेस होती है ना मार्केट की, वहां पे अपने फोन्स की फीचर्स को बढ़ाने लगे, जिस कारण से लोग धीरे धीरे अपर सेगमेंट के ऊपर मूव कर गए। ये बहुत ही स्मार्ट मूव खेला, चार पांच साल लग गए कंपनी को, लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं लोगों को कन्विंस कर लिया है कि यहाँ पे आपको ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। लेकिन एक सच्चाई बात यह कि यहाँ पे मोबाइल फोन्स की कीमत उतनी ज्यादा नहीं बढ़ने वाली थी। पिछले पांच साल में इन्फ्लेशन जो महँगाई होती है वो इतनी नहीं बढ़ी, ना ही प्रोसेसर के दाम इतने बढ़े, ना ही कंपोनेंट के प्राइसेस भी बढ़े, लेकिन इतने नहीं बढ़े कि ऑलमोस्ट आप डबल या उससे भी ज्यादा यहाँ पे स्पेंड करना पड़ जाए मोबाइल फोन के लिए। और अगली चीज जो आज के समय में हर एक मोबाइल फोन कंपनी खेल रही है ना अपने मोबाइल फोन को बेचने के लिए, वो है एआई का। आप मान के रखिए बात, आपको वन प्लस में देखने को मिलेगी, Xiaomi, realme, Samsung, यहाँ तक कि एप्पल का आईफोन भी लाएगा। लेकिन आज के समय में ज्यादातर फोन में एआई एक gimmick के रूप में साबित हुई है, क्योंकि एआई का जो काम अभी आज के समय में किया जा रहा है वो बहुत ही ज्यादा सरफेस लेवल का है और इसको यहाँ पे डीप जाने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। यहाँ तक कि गूगल अपने android 15 के साथ ऐसे फीचर लगभग सभी फोन के अंदर ले आएगा जिसके अंदर सर्कल टू सर्च जैसे फीचर आपके पुराने android फोन में भी चलेंगे, फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा। हालांकि अभी के समय में फीचर है जिसको कहा जा रहा है कि ये हमारा बेस्ट फीचर है, इसके लिए आप हमारा नया फोन यहाँ पे खरीद लीजिए। और अगली चीज है यार मोबाइल फोन के बॉक्स से चार्जर हटाना और ये कन्विंस करना कि आपको चार्जर की सच में जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, जब आप अपने रेगुलर चार्जर से फोन को चार्ज करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यार इतनी जल्दी चार्ज नहीं होता, फिर आप जाके एक महँगा चार्जर लोगे। ये जो प्रॉब्लम रहती है ना, मैंने किसके साथ देखी, नथिंग के साथ देखी कि नथिंग के फोन के साथ आपको चार्जर देखने को नहीं मिलता, फिर स्लो चार्ज होता है तो फिर अलग से 45 वॉट का चार्जर अलग लेते हैं। यही सेम चीज सैमसंग के साथ देखी, सैमसंग वाले अपना चार्जर अलग से बेचते हैं, एप्पल वाले भी अपना चार्जर अलग से बेचते हैं। कुछ चाइनीज कंपनीज ने भी अपने फोन के डब्बों से चार्जर भी गायब कर दिए थे बजट फोन से। यस, realme ने भी ऐसा कुछ किया था यहाँ पे।
और ऐसे ही कहानी आती है 3.5 पॉइंट mm Headphone jack की। यार कंपनी ने 3.5 mm Headphone jack पता क्यों हटाया? ताकि आप लोग को मैनिपुलेट कर सके कि आप एक T W S wireless earphone लें। अब इस कारण से मार्केट के अंदर T W S wireless earphone की सेल्स बढ़ गई। बोट ऐसी कंपनी सिर्फ इसलिए जिंदा है। अब आप समझ के रखिए कि मान लीजिए अगर 3.5 mm Headphone jack होता तो क्या आप सच में नया टी डब्ल्यू एस लेते जो साल डेढ़ साल चलता है, उससे जल्दी खराब हो जाता है? ये भी एक बहुत बड़ी चीज है जिसके बारे में सोचना चाहिए। और एक और बात बता सकता हूँ, जब भी हम ऑडियो क्वालिटी के बारे में बात करते हैं ना, हमेशा ऑडियो क्वालिटी आपको वायर्ड ईयरफोन में ज्यादा बेटर मिलेगी एज कंपेयर टू वायरलेस। लेकिन यार एक ट्रेंड मार्केट में चल पड़ा है जहां पे यार 3.5 mm Headphone जबरदस्ती हटा के आप लोगों को एक T W S wireless earphone यहाँ पर बेचने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों वीडियो में अगर अभी तक यहाँ बने हुए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर कहीं मत जाना। और अगली चीज है यहाँ पे यार कि mobile phone companies launch event पे बहुत सारी चीजें प्रॉमिस करती है, लेकिन जब फोन हमारे हाथ में आता है तो पता चलता है आधी चीजें तो उसमें है ही नहीं, और पता चलता है कि फ्यूचर में हम अपडेट देंगे तभी चीजें काम करेंगी। और प्रॉब्लम तो तब आ जाती है जब यहाँ पे फोन जब हाथ में आता है शुरुआत में तो उसमें बग्स होते हैं, इश्यूज होते हैं, प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन फिर धीरे धीरे कंपनी उसे सॉल्व करती है। एक अच्छा एग्जांपल दूं, नथिंग फोन टू ए आया था, स्टार्टिंग के दिनों में कैमरा बेकार था उसका, लेकिन फिर 3-4 अपडेट के बाद उसका कैमरा काफी ज्यादा ठीक हो गया और यूजेबल हो गया। ऐसे ही Xiaomi की बात करें तो Xiaomi ने अपने Redmi Note 13 में क्या बोला था कि यहाँ पे हम अभी हम MIUI दे रहे हैं और हाइपर ओएस का अपडेट बाद में देंगे। तो हाइपर ओएस के जो फीचर्स है, जो चीजें वो आपको फ्यूचर में देखने को मिलेंगी, लेकिन कंपनी ने पहले यहाँ पे चीजें टीज कर दी थी। ऐसा बहुत कुछ होता है, इवन एप्पल जैसी कंपनी भी करती है अपने आईओएस के साथ, और हाँ android में भी बाकी सारी कंपनीज भी करती है जो यहाँ पे क्लेम करते हैं कि अभी इस फोन के अंदर ये चीजें, लेकिन फ्यूचर में हम और चीजें देंगे। इससे बेटर ये चीज नहीं है कि लोगों को ये दिखाओ कि आज के समय में अभी आपके फोन के अंदर क्या है, ये मत बताओ कि अपडेट से हम चीजें देंगे। अगर अभी आप बताओगे कि हमारे फोन में चीजें तो फोन यहाँ पर बिकेगा, लोग आपकी ऑनेस्टी को भी पसंद करेंगे, और अगर फ्यूचर में अपडेट से चीजें बेटर होती तो लोगों को भी अच्छा लगेगा कि उन्होंने जो पैसा दिया तो उससे ज्यादा चीजें उन्हें मिल रही है। लेकिन हाँ यार, मार्केटिंग का खेल यहाँ पर ये भी चल रहा है। और अगला जो मार्केटिंग का खेल यहाँ पे मार्केट में चल रहा है ना, वो पता है क्या है? वो है यहाँ पे Peak Brightness का। यहाँ पे देखा जाए तो मार्केट में 2000 नेट, 3000 नेट, 4000, 6000 नेट्स वाले फोन्स भी कुछ आने वाले हैं। अब आप समझ के रखिए कि ये Peak Brightness का खेल है कुछ ज्यादा ही निकल चुका है और कंपनी को एक नया नंबर मिल गया है यहाँ पे मार्केट करने के लिए। सबसे पहले तो ये जो Peak Brightness होती है पूरे डिस्प्ले की ब्राइटनेस नहीं होती। ये क्या होता है, एचडीआर वीडियो चलाते हैं, फोन के एक छोटे से पार्ट की जो ब्राइटनेस होती है उसको मैक्सिमम करके बताते हैं। अब देखा है तो टेक्निकली छोटा सा हिस्सा उस ब्राइटनेस को थोड़े टाइम तक ले जा सकता है, लेकिन जो चीज इंपॉर्टेंट है वो है सस्टेन ब्राइटनेस, और उसी से पता चलता है कि सनलाइट में विजिबिलिटी कैसी है, आप एचडीआर कंटेंट देख रहे हो उसमें विजिबिलिटी वगैरह कैसी है, तो वो चीज ज्यादा जरूरी है। लेकिन नहीं, कंपनीज को एक नया मार्केटिंग टर्म मिल गया जहां पे लोग Peak Brightness को ज्यादा मार्केट यहाँ पे कर रहे हैं, और देखा जाए तो 3000, 4000, 5000, 6000 निट्स तक पहुंच रहे हैं, जबकि लिटरली इतनी ज्यादा ब्राइटनेस मोबाइल फोन का जो डिस्प्ले होता है वो सस्टेन नहीं कर सकता, और सस्टेन अगर उसने कर लिया तो बैटरी जाएगी और पिक्सल बर्न का इश्यूज भी यहाँ पर आ जाएगा। अगली चीज यहाँ पर मैं बताता हूँ वो है अपडेट वाली प्रॉब्लम। मोबाइल फोन के अंदर अपडेट से यहाँ पे आज के समय में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिससे हर एक मोबाइल फोन कंपनी ने कर रखा है, और वो पता क्या, वो है ग्रीन लाइन की प्रॉब्लम। चाहे android हो चाहे आईफोन हो, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल देखे जब अपडेट के बाद ग्रीन लाइन आए। अब यार ये भी एक चीज है जहां पे कंपनी को थोड़ा ध्यान और काम करने की जरूरत है इधर। लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये कि आज के समय में कंपनी आपको जबरदस्ती पुराने प्रोसेसर वाले फोन यहाँ पे निकाल कर दे रही है। यहाँ पे काफी सारी ऐसी कंपनीज ट्राई आउट कर रही है कि एक साल, दो साल, तीन तीन साल पुराने प्रोसेसर्स आपको आज के मोबाइल फोन में डाल कर दे रहा है। देखो अगर एक साल, दो साल पुराना फ्लैगशिप प्रोसेसर हो तो मैं समझ भी सकता हूँ कि चलो वो अच्छा परफॉर्म कर भी सकता है, लेकिन यार एक बजट प्रोसेसर, एक मिड रेंज प्रोसेसर, वो भी इतना पुराना आज के समय में चलाना, ये थोड़ी हजम करने वाली बात नहीं होती, क्योंकि देखा जाए तो टेक्नोलॉजी थोड़ी पुरानी हो गई है और वहां पर देखा जाए तो उसको आप लंबे समय तक सॉफ्टवेयर अपडेट का सपोर्ट भी नहीं दे सकते, तो वो भी एक चीज है। लेकिन हाँ यार मार्केट के अंदर यही एक चीज चल रही है जहां पे पुराने प्रोसेसर को यहाँ पे जबरदस्ती करके बेचा जा रहा है। और यार इसके साथ बहुत सारी ऐसी चीजें जिसके बारे में मैं बात कर सकता हूँ, जैसे कि बात करें तो मल्टीपल कैमरास की, यार मैक्रो डेप्थ का खेल अभी भी चल रहा था, हालांकि अब जाके लग रहा है कि थोड़ा यहाँ पे खत्म होगा, लेकिन वो चीज भी चल रही है। इसके साथ ही virtual ram का कॉन्सेप्ट भी मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। कंपनी के फोन में होती है चार जीबी की रैम, लेकिन बोलते एट जीबी की virtual ram और फिर प्रेजेंट करते कि आपको बारह जीबी देखने को मिल रही है। यार ये एक चीज यहाँ पर सही नहीं लगती। इसके साथ ही ये भी मैं बता सकता हूँ कि कंपनी अब bloatware के बारे में बोलते कि अब हम अपने फोन से bloatware हटा रहे हैं, लेकिन एक नई चीज मैं मार्केट में देख रहा हूँ कि यहाँ पे अपना खुद का ऐप स्टोर डालेंगे और काफी सारी अपनी खुद की फर्स्ट पार्टी एप्स डालना शुरू कर दी है। यार ये भी एक चीज है जहां पे कंपनी यहाँ पे खेल रही है। इसके साथ ही यार बहुत सारी चीजें अपडेट्स के बारे में देख ले, काफी सारी ऐसी कंपनी जो अपडेट में अपने आप को बहुत ज्यादा डिले करती है। Xiaomi एक एग्जांपल है, मोटोरोला एक एग्जांपल है, इनके फोन्स के अंदर अपडेट्स काफी ज्यादा लेट होते हैं आज के समय में। और ऐसी बात करें तो कुछ कंपनीज तो ऐसी जो अपने पुराने फोन्स को फिर से लॉन्च कर रही है सिर्फ बैक पैनल चेंज कर करके। तो यार ये भी एक चीज है जो यहाँ पे मार्केट में चल रही है। तो दोस्तों यार ये थे कुछ ऐसी चीजें जो कंपनीज देखा जाए तो आप लोगों को थोड़ा मैनिपुलेट और थोड़ा सा आपको मिसगाइड करने की कोशिश करती है ताकि वो अपना प्रोडक्ट यहाँ पर बेच सके। बाकी आप लोग इसमें कुछ और ऐड करना चाहोगे नीचे कमेंट बताओ, और हाँ वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को।